Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम अपने Dynamic Programming Playlist का क्वेश्चन नंबर सेवन करने जा रहे हैं, ठीक है। Leetcode number 70 easy level का क्वेश्चन है, बट ये अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी फेमस, मतलब काफ़ी पॉपुलर क्वेश्चन है ये क्वेश्चन अच्छा है, ठीक है। क्वेश्चन का नाम है Climbing Stairs, ओके। तो हमारे पास किसने किसने पूछा है इस क्वेश्चन को? Amazon, Microsoft, Adobe, Flipkart, Siemens, या फिर उसको MentorGraphics भी पहले बोलते थे, ओयो, ठीक है। तो क्वेश्चन का इनपुट और आउटपुट देखकर समझते हैं कि क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। क्वेश्चन में दे रखा है कि आपको एन एन दे रखा होगा। एन क्या है मेरा? नंबर ऑफ स्टेयर्स है, ठीक है, कितने स्टेयर्स होंगे, ठीक है। और आप, आप कितना छलांग लगा सकते हो, या तो आप एक स्टेप का छलांग लगा सकते हो या तो एक बार में दो स्टेप्स का छलांग लगा सकते हो, ठीक है, ओके। और आपको बताना है कि टोटल कितने वेज हैं जिससे आप ये पूरे स्टेयर्स को चढ़ सको टॉप तक, है ना। कितने वेज हैं, कितने तरीके हैं जिससे आप इस पूरे स्टेयर्स को, यहाँ दो स्टेयर्स है ना, पूरे स्टेयर्स को चढ़ सको, या तीन स्टेयर या चार स्टेयर, जो भी एग्जांपल ले लो, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना है कि आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप एक स्टेप छलांग मार सकते हो या तो दो स्टेप छलांग मार सकते हो एक बार में, ठीक है। आपको नंबर ऑफ वेज बताना है जिससे आप टॉप में पहुँच सकते हो, कितने तरीके से आप टॉप में पहुँच सकते हो, ठीक है। अब देखो ये पहला एग्जाम्पल देखते हैं, n is equal to two है, ठीक है, मतलब दो सीढ़ियाँ हैं, एक दो, दो सीढ़ियाँ हो गई और आप यहाँ खड़े हो। आपके पास कितने तरीके हैं वो देखो, या तो आप हर बार एक ही बार एक ही स्टेप छलांग मार सकते हो, एक मारा आपने फिर एक मारा, है ना, तो एक वे मिल गया, एक तरीका मिल गया जिससे आप टॉप पे पहुँच सकते हो। वो क्या था, one step plus one step, है ना, वो एक तरीका हो गया, आप टॉप पे पहुँच गए, ठीक है। दूसरा क्या है भाई, हम एक बार में दो छलांग भी तो मार सकते हैं ना, तो डायरेक्ट दो छलांग मार लिया, ठीक है, डायरेक्ट टू स्टेप्स ले लिया हमने, तो ये दूसरा तरीका हो गया, टू सॉरी एक और तरीका मिल गया मुझे, है ना। तो टोटल कितने वेज मिल गए, टू वेज मिल गए, और कोई तरीका तो है नहीं, इसीलिए हमारा आंसर दो है। यहाँ तक क्लियर है। एक और देख लेते हैं, ये थ्री वाला भी देख लेते हैं, उसके बाद आगे बढ़ जाएँगे, ठीक है। यहाँ पर बना लेते हैं थ्री स्टेयर्स, आप यहाँ खड़े हो, ठीक है, एक स्टेयर हो गया, दो स्टेयर हो गया, तीन स्टेयर हो गया, ठीक है। आपके पास कितने तरीके हैं वो सोचो। आप या तो एक एक कर सकते हो, एक छलांग मारा, फिर एक छलांग मारा, फिर एक छलांग मारा, ठीक है। यानी आपने क्या किया, एक स्टेप लिया, एक स्टेप लिया, एक स्टेप लिया, आप टॉप तक पहुँच गए, आपको एक तरीका मिल गया जिससे आप टॉप पे पहुँच सकते हो। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। उसके बाद क्या कर सकते हो, यहाँ से एक छलांग मारा, फिर डायरेक्ट दो छलांग मार लिया, एक छलांग मारा, फिर दो छलांग मार लिया, तो एक और तरीका आपको मिल गया टॉप में पहुँचने का, ठीक है। और क्या तरीका है, आप ऐसा कर सकते हो कि यहाँ से डायरेक्ट दो छलांग मार लिया और फिर एक छलांग मारा, है ना, एक और तरीका मिल गया, ओके। और कोई तरीका तो है नहीं, ठीक है, जिससे आप टॉप पे पहुँच सको। तो हमारा टोटल कितना वेज हो गया, थ्री वेज हो गया ना, थ्री वेज हो गया, ये हमारा आंसर है, ठीक है। तो सिंपल है क्वेश्चन, तो सिंपल है, समझना भी आसान है। अब बस देखते हैं इसको कैसे कैसे इसको बना सकते हैं, ओके। तो चलो देखते हैं इसको कैसे अप्रोच में लेंगे। सबसे पहले तो हम आएंगे अपना ब्रूट फोर्स तरीका, है ना। सबसे पहला मेरा होना चाहिए ब्रूट फोर्स हमेशा, उसके बाद उसको ऑप्टिमाइज़ करने का सोचेंगे, ओके। ब्रूट फोर्स, तो यार आपको तो ये पता ही है कि आपके पास दो तरीके हैं ना, आपके पास स्टेयर्स चढ़ने के दो तरीके हैं। For example n is equal to three का मान के चलते हैं, ठीक है। आपके पास स्टेयर्स चढ़ने के दो तरीके हैं, ओके। तो <clears throat> तो देखो अभी आप ये आ, मतलब टोटल कितने स्टेयर्स हैं, थ्री है ना, नंबर ऑफ स्टेयर्स कितने हैं, थ्री है, ठीक है। मान लेते हैं अभी आप यहाँ हो, ज़ीरो पर हो, है ना, और आपको पहुँचना थ्री पर है, ठीक है। आप ज़ीरो पर, आपको पहुँचना थ्री पर है। तो हमने क्या बोला, हमारे पास दो ऑप्शंस हैं, या तो एक, एक, एक चाल चले या तो डायरेक्ट दो चाल चल लें, है ना, दो तरीके हैं ना। अगर एक चाल चलते हैं, मतलब वन स्टेप लिया, तो क्या हो जाएगा भाई, मैं कहाँ पहुँच जाऊँगा, ज़ीरो से वन में पहुँच जाऊँगा ना। हमें पहुँचना कहाँ है, थ्री, ओके। और हमने अगर दो स्टेप लिया, टू स्टेप ले लिया एक बार में, तो ज़ीरो से अपन टू पहुँच जाएंगे और हमें पहुँचना कहाँ है, थ्री। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर देखो, है ना, यहाँ वन, इससे भी हमारे पास दो ऑप्शन है, या तो एक स्टेप लो, है ना, या तो टू स्टेप्स लो, ओके। अगर यहाँ एक स्टेप लिया तो टू कॉमा थ्री, यहाँ तक क्लियर है। वन में थे ना, तो वन में एक स्टेप लेंगे तो टू में पहुँचेंगे, ठीक है। यहाँ पर ध्यान दो, यहाँ पर वन पे थे और दो स्टेप ले लिया तो तीन पे पहुँच जाएंगे ना, ठीक है। तो यहाँ ध्यान दो, हम अपने टारगेट में पहुँच चुके हैं, तो हमें एक तरीका तो मिल गया, वन वे, है ना। यहाँ से हम वन रिटर्न कर देंगे कि भाई आ, हमें ना एक तरीका मिल चुका है, रिटर्न वन कर दिया, यहाँ पर एक तरीका मिल चुका है, ओके। चलो ठीक है, तो यहाँ से तो आगे बढ़ने की ज़रूरत है नहीं, हम तो पहुँच गए टॉप पे, यहाँ पर हम रुक गए, ओके। अब ये आ, इसी को आगे बढ़ाते हैं, इस वाले को, इसको आगे बढ़ाते हैं। यहाँ पर भी हमारे पास फिर से दो ऑप्शन होगा, वन स्टेप लो या तो टू स्टेप्स लो, है ना। तो वन स्टेप लेंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री कॉमा थ्री आ जाएगा, है ना। अगर टू स्टेप लेंगे तो फोर कॉमा थ्री आएगा, ये तो वैलिड नहीं है ना, हमें थ्री थ्री तक चढ़ना है, ठीक है। तो ये हमारा वैलिड नहीं है, ठीक है। और ये वैलिड है, यहाँ पर देखो हम थ्री तक पहुँच चुके हैं, ठीक है। हमें एक और वे मिल गया, वे एक और वे मिल गया। यहाँ से रिटर्न कर देंगे कि भाई हमें एक और तरीका मिल चुका है, रिटर्न वन कर देंगे, है ना, हमें एक और तरीका मिल चुका है। चलो ठीक है, और क्या हुआ, इससे आगे तो बढ़ेंगे नहीं, यहाँ पर हम रुक जाएंगे। अब यहाँ पर आ जाते हैं, इसको भी एक्सप्लोर कर लेते हैं इस पाथ को। यहाँ पर से भी दो ऑप्शन है हमारे पास, ठीक है, एक स्टेप टू स्टेप्स, ठीक है। एक स्टेप लिया तो कहाँ पहुँच गए, तीन कॉमा तीन, और दो स्टेप लिया तो चार कॉमा तीन, है ना। तो चार कॉमा तीन तो इनवैलिड है, ठीक है। थ्री कॉमा थ्री में आ गए हैं, हमें थ्री तक जाना भी था, वेरी गुड। हमें फिर से एक वे मिल गया है, है ना। यहाँ से हम रिटर्न कर देंगे, रिटर्न वन, बोलेंगे भाई हमें एक तरीका मिल चुका है, मैं वन रिटर्न कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखो हमने सारे पॉसिबल पाथ एक्सप्लोर एक्सप्लोर कर लिए हैं और हमें कितने तरीके मिले, वन टू थ्री। याद करो वही हमारा आंसर भी था, हमारा आउटपुट थ्री थ्री था, है ना, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर हो गया। तो आप एक चीज़ ध्यान दे रहे हो कि हमने कितने पॉसिबिलिटीज़ यहाँ ट्राई कर ली हैं। ये देखो टोटल गिनते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, है ना। यानी कि टोटल टू का पावर एन, एन मेरा नंबर ऑफ स्टेयर्स है, है ना। क्योंकि मतलब पॉइंट क्या है कि जितने नंबर ऑफ स्टेयर्स है, जैसे मान लेते हैं यहाँ पर थ्री स्टेयर्स थे, ठीक है, तो आप हर एक स्टेयर पे आपके पास दो पॉसिबिलिटीज़ आ रहे हैं, है ना, दो दो पॉसिबिलिटीज़ आते आ रहे हैं, और हर एक पॉसिबिलिटी के बाद फिर दो पॉसिबिलिटी आ रहे हैं, जैसे यहाँ पर आ गया, यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो जाएगी इसकी, ओ ऑफ टू का पावर एन, है ना। N N number of stairs है, हर स्टेयर पे दो पॉसिबिलिटीज़ आ रहे हैं, ठीक है। तो इसीलिए टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ओ टू का पावर एन होगी, ठीक है। तो ये जो ब्रूट फोर्स है, है ना, ये ब्रूट फोर्स जो है इसका यहाँ पर कोड कर लेते हैं एक बार, ओके। देखो कोड लिखने से पहले एक और चीज़ बता दूँ कि आप ऐसे भी तो ड्रॉ कर सकते थे इस रिकर्शन डायग्राम को, ठीक है। मतलब कोड सिंपल करने के लिए मैं बस बता रहा हूँ, वरना आप कैसे भी लिख सकते हो। आपके पास n is equal to three था ना, है ना, n is equal to three था, ठीक है। तो आप उल्टा कर सकते हो ना, मतलब अब मैं क्या बोल रहा था कि मैं ज़ीरो पर हूँ और थ्री पर पहुँचना है, तो पहले वन आया फिर टू आया, तो इसको ऐसे भी कर सकते हो ना। अभी मान लेते हैं मैं थ्री पर हूँ ऑलरेडी, ठीक है, तो मेरे पास दो पॉसिबिलिटी है, मैं एक स्टेप नीचे आऊँ, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, ये दो हो जाएगा, थ्री माइनस वन टू आ गया, या फिर दो स्टेप नीचे आऊँ, है ना, उल्टा कर रहा हूँ, बात एक ही, आंसर एक ही आएगा। अगर दो स्टेप नीचे आऊँगा तो वन आ जाएगा, ये मैं वन पर आ जाऊँगा, ठीक है। फिर यहाँ पर भी दो पॉसिबिलिटी है, है ना, वन स्टेप या तो टू स्टेप नीचे आ जाऊँ, वन स्टेप लिया तो ये वन हो जाएगा, टू स्टेप नीचे आया तो ये ज़ीरो हो जाएगा, राइट। उसके बाद यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी दो पॉसिबिलिटीज़ है, वन स्टेप नीचे आओ या टू स्टेप नीचे आओ, ठीक है। यहाँ पर आ गया ज़ीरो, यहाँ पर आ गया माइनस वन जो कि इनवैलिड है, है ना। यहाँ पर देखो वन स्टेप या फिर टू स्टेप, यहाँ पर आ गया ज़ीरो, यहाँ पर आ गया माइनस वन जो कि इनवैलिड है, ठीक है। तो देखो कितने बार हम पहुँच पाए करेक्ट अपने नीचे, एक दो तीन, आंसर हमारा तीन है, ठीक है। सिंपल सा है, ऐसे भी कर सकते हो जैसे आपकी मर्जी चले। ये बस कोड सिंपल करने के लिए है। यहाँ पर देख रहे हो हम एक्स्ट्रा वेरिएबल एक रख रहे हैं यहाँ पर ज़ीरो, जिस पे हम ट्रैक कर रहे हैं कि अभी हम कौन से स्टेप में हैं। आप सिंपली जो एन वेरिएबल है उसी को यूज़ कर लो। अभी आप थ्री पर हो, दो तरीके हैं नीचे जाने के, एक स्टेप नीचे आओ या तो दो स्टेप नीचे आ जाओ, है ना। सेम ही है, सेम ही है, बस कोड को ये सिंपल कर देता है। तो चलो इसका कोड कर लेते हैं। कोड भी बिल्कुल कोई फैंसी नहीं होगा, एकदम सिंपल सा कोड होगा, ठीक है। तो यार क्या ही है, मतलब मैंने क्या बोला कि एक फंक्शन लिख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम क्या भेज रहे हैं, एन अपना वेरिएबल भेज दे रहे हैं, यहाँ तक क्लियर है। मैंने क्या बोला कि देखो यहाँ पर जब भी मैं नेगेटिव चला जा रहा हूँ, ठीक है, माइनस वन चला गया, लेस देन ज़ीरो चला गया, तो भाई उस केस में तो कोई पॉसिबिलिटी है ही नहीं। मतलब अगर एन लेस देन ज़ीरो हो गया है ना, तो रिटर्न माइनस वन कर दो, सॉरी सॉरी रिटर्न ज़ीरो कर दो, मतलब कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, है ना। There is there are, there is no way to you know climb the stairs. And अगर number of stairs less than zero है तो मतलब हाइपोथेटिकल केस है ये तो, है ना। अब uh, मैंने क्या बोला था, अगर n is equal to equal to zero पे पहुंच गए, जैसे यहाँ पर देखो, यहाँ, यहाँ और यहाँ, है ना, ज़ीरो पे पहुंच गया, मतलब हमें एक तरीका मिल गया, है ना, we have got one way, तो वन रिटर्न कर दो। जैसे यहाँ पर जब आए तो आपने बोल दिया कि भाई मुझे एक तरीका मिल चुका है, यहाँ पर आए तो आपने बोल दिया भाई मुझे एक तरीका मिल चुका है, यहाँ पर आए आपने बोल दिया मुझे एक तरीका मिल चुका है, ठीक है। यहाँ से तो ज़ीरो रिटर्न होगा, ठीक है। तो यहाँ पर वन, तो इस नोड को लेफ्ट साइड से वन मिला, राइट साइड से ज़ीरो मिला, तो दोनों को जोड़ देगा, टोटल वेज हमें हमें निकालने हैं ना, तो वन प्लस ज़ीरो वन भेज दिया इसने, ठीक है। यहाँ से भी, यहाँ से भी वन आया तो ये वन प्लस वन टू भेज दिया इसने, ठीक है। यहाँ से ज़ीरो आया तो यहाँ पर वन प्लस ज़ीरो वन भेज दिया, तो टोटल थ्री के पास टू प्लस वन आ जाएगा ना, two plus one that is three, ठीक है। तो हमें टोटल वेज निकालने हैं ना, हम ऐड करते चलेंगे सिंपल। अ, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, अगर n less than zero, number stairs less than zero, तो भाई ज़ीरो होगा, कोई तारीख कोई तरीका ही नहीं है। अगर n is equal to equal to zero है, मतलब हमने सारे स्टेयर्स चढ़ लिए हैं, तो रिटर्न वन कर दो, ओके, यहाँ तक क्लियर है। उसके बाद उम, मैंने क्या बोला था कि हमारे पास दो पॉसिबिलिटीज़ है, इंट क्या था, वन स्टेप चढ़े, है ना, वन स्टेप चढ़े, तो फिर से सॉल्व को कॉल कर देंगे क्या, एन माइनस वन, है ना, जो यहाँ पर कर रहे थे देखो, ठीक है। इंट या फिर दूसरी दूसरा तरीका क्या है हमारे पास, टू स्टेप चढ़े, है ना, तो सॉल्व को कॉल कर देंगे एन माइनस टू, दो स्टेप चढ़ रहे हैं, ठीक है। और सिंपल है यार, जितने तरीके मुझे मिले मुझे भेज देना है बस, कि जितने वेज मुझे मिल रहे हैं वन स्टेप प्लस जो टू स्टेप से जितने मिल रहे हैं मुझे तरीके, है ना।
यही मेरा आंसर होगा, एज सिंपल एज दैट, ठीक है। ये हमारा तो ब्रूट फोर्स तरीका हो गया है ना, कि हमने जितने पॉसिबल तरीके थे वो हमने बस लगा दिए, यही, और ऐसे ही बनेगा भी ये, है ना। हम एक स्टेप ले सकते थे ले लिया, दो स्टेप ले सकते ले दिया, बस सिंपल सा कोड लिख दिया, ठीक है। और दूसरा इसको ऑप्टिमाइज़ करने के क्या है, इसको ऑप्टिमाइज़ कैसे करोगे, मेमोइजेशन, मेमोइजेशन, ठीक है। ये अप्रोच टू बोल सकते हो, बट अप्रोच टू ठीक है, हमने अप्रोच वन को ही मेमोइज कर दिया तो हमारा मेमोइज हो जाएगा। और मैं कोड करूँगा तो उस वक्त मैं मेमोइज करके भी दिखा दूँगा, मेमोइजेशन तो सबको आता ही होगा। और मेमोइज क्यों करने की ज़रूरत पड़ रही है, यहाँ पर देख लो ध्यान से, देखो इनको इरेज करते हैं, गंदा हो गया थोड़ा, तो यहाँ ठीक है। चलो अब एक चीज़ ध्यान दो, इस डायग्राम में ध्यान दो एक चीज़, कुछ चीज़ें रिपीट हो रही हैं यार। देखो ये वन है ना, वन के लिए हमने दो बार सॉल्व किया, एक बार यहाँ और एक बार यहाँ, तो रिपीट हो रही हैं। अगर हमने इस वन का, वन स्टेट का आंसर स्टोर कर लिया होता है ना, तो हमें दोबारा यहाँ सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इसीलिए हम मेमोइज कर सकते हैं, we have repeating states also, है ना। रिपीटिंग स्टेट्स जब है तो ऑब्वियस सी बात है हम मेमोइज कर सकते हैं, ठीक है। और मेमोइज करेंगे तो देख रहे हो एक ही वेरिएबल तो चेंज हो रहा है, एन ही तो चेंज हो रहा है ना, तो हम एक वन डायमेंशन अरे ले लेंगे ना, ठीक है, वन डायमेंशन अरे ले लेंगे। एन की मैक्सिमम वैल्यू क्या है, फोर्टी फाइव दे रखी है, फोर्टी सिक्स साइज़ की अरे ले लेंगे, है ना, और इसमें स्टोर कर लेंगे, मेमोइज कर लेंगे, ठीक है। तो एक काम करते हैं, ये रिकर्शन जो ब्रूट फोर्स तरीका था और मेमोइजेशन, इनका एक बार कोड कर लेते हैं। तो आई होप क्वेश्चन दोबारा बताने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए, ठीक है। डायरेक्ट हम आ जाते हैं अपने सोल्यूशन पे। मैंने क्या बोला था कि हम एक सॉल्व नाम का फंक्शन लिखेंगे जिसमें हम एन पास कर देंगे, है ना, और जो रिटर्न आए, जो आएगा रिस्पॉन्स उसको रिटर्न कर देंगे, ठीक है। तो सॉल्व नाम का फंक्शन लिख लिया, उसमें एन पास कर दिया। और मैंने क्या बोला था कि अगर एन लेस देन ज़ीरो हो जा रहा है तो भाई ये तो अजीब सा केस है ना, number of stairs less than zero हो नहीं सकते, तो रिटर्न ज़ीरो कर दो। और अगर n is equal to equal to zero हो गया मतलब आप पहुँच चुके हो, है ना, तो रिटर्न वन कर दो हमें, we have got one way, है ना, टू कवर ऑल स्टेयर्स, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या बोला था कि हमारे पास दो तरीके हैं ना, वन स्टेप वाला तरीका, ठीक है, तो एन माइनस वन हो जाएगा, एक स्टेप ले लेंगे तो एक नीचे उतर जाएंगे, या फिर टू स्टेप वाला तरीका, है ना, तो दो स्टेप नीचे आ जाएंगे, तो दो माइनस कर दिया, है ना। फिर क्या करना है, रिटर्न टोटल तरीके, यहाँ से जितने तरीके आए और यहाँ से जितने तरीके आए दोनों को जोड़ के भेज दिया, हमें टोटल वेज ही तो भेजना है, ठीक है। इसको रन करके देखते हैं, तो मैंने test cases में क्या लिया, फोर और फोर्टी फाइव लिया है, ठीक है। तो फोर्टी फाइव के लिए ये टाइम लिमिट एक्सीड हो जाएगा, मैक्सिमम लिमिट फोर्टी फाइव ही है, ठीक है। तो फोर्टी फाइव हटा के बाकी का देख लेते हैं अभी, four three two one nine इनका देख लेते हैं, ठीक है। फिर फोर्टी फाइव का ऑब्वियस है, बहुत बड़ी वैल्यू है, टू का power forty five it's a big value, इसीलिए हमें मेमोराइजेशन करनी पड़ेगी। तो ये बाकी सब पास हो गए, ठीक है। फोर्टी फाइव पास नहीं हो रहा था ना, तो फोर्टी फाइव लिख देते हैं यहाँ पर, और एक काम करते हैं इसको मेमोइज कर देते हैं, ठीक है। मैंने क्या बोला, एन की मैक्सिमम वैल्यू फोर्टी फाइव है ना, तो फोर्टी सिक्स साइज़ का ले लो एक वेक्टर, है ना, memset T minus one size of T, है ना, माइनस वन से इनिशियलाइज कर दिया, ठीक है। अब एक काम करते हैं, यहाँ पर एक मेमोराइजेशन लगा देते हैं कि अगर हमने इस एन के स्टेट को देख रखा है पहले, T of N is not equal to minus one, तो मतलब हम सॉल्व कर चुके हैं इस एन के लिए, तो simply T of N return कर दो, और अगर नहीं करा तो टी ऑफ एन में इसको स्टोर कर लो। मेमोराइजेशन तो सिंपल होता है यार, है ना, सबको आता होगा। तो बस हमने मेमोइज कर दिया। Let's see, देखो फोर्टी फाइव के लिए पास हो गया। सिंपली इसको सबमिट करके देख लेते हैं, ठीक है। और ये सबमिट हो चुका है। Great, we have solved this question, we have passed all the test cases. अब एक काम करते हैं ना, अब एक चीज़ ध्यान दो, इसको हम अब एक क्या, अ, हमारा जो तीसरा अप्रोच है, एक तो ब्रूट फोर्स रिकर्शन था, फिर हमने मेमोइज किया, उसको मैं दूसरा अप्रोच बोल रहा हूँ। अब जो तीसरा अप्रोच है उसको देखते हैं कि वो कैसे बना सकते हैं, ठीक है। अब देखो, अब हम एक और नया अप्रोच देखने जा रहे हैं। जनरली आपने इस ना अप्रोच को सुना होगा, काफ़ी लोग इसे बॉटम अप नाम से बोलते हैं, ठीक है। बॉटम अप, देखो बॉटम अप का मतलब क्या हुआ ना कि हम नीचे से छोटे सोल्यूशन से बड़े सोल्यूशन में जा रहे हैं, और ये हमारा टॉप डाउन था, ये जो हमने रिकर्शन वाला ट्री बनाया था ना, टॉप डाउन था, है ना। थ्री, थ्री से हम नीचे आ रहे थे ना, पहले वन माइनस किया था, फिर टू माइनस किया था, तो बड़े वैल्यू से छोटे वैल्यू में आ रहे हैं, तो टॉप से डाउन जा रहे हैं। ये क्या है कि छोटे वैल्यू से, छोटे सब वैल्यू से अपना आंसर लाएँगे, तो इसीलिए इसको बॉटम अप बोल रहे हैं, ठीक है। तो मान के चलते हैं हमारा n is equal to three input था, ठीक है, मान के चलते हैं हमारा three is equal to N input था। अब देखो बॉटम अप में जनरली क्या होता है ना कि हम वन डी वेक्टर या तो टू डी वेक्टर लेते हैं सॉल्व करने के लिए। अब याद करो अभी थोड़ी देर पहले हमने जब कोड किया था, हमने मेमोइज करने के लिए वन डी वेक्टर लिया था ना, हमने मेमोइज करने के लिए वन डी वेक्टर लिया था, राइट। तो हम अभी ना, मैं अभी एक वन डी वेक्टर ले लेता हूँ, ठीक है। अभी आपको बताऊंगा आगे क्या करना है। देखो ध्यान से देखो, n is equal to three है ना, तो मैंने एन प्लस वन नाम का एक अरे ले लिया, ठीक है, zero one two three, N plus one नाम का अरे ले लिया। अब देखो इसको मैं डिफाइन कैसे कर रहा हूँ वो सुनो, देखो ध्यान देना कि अरे ऑफ आई का मतलब क्या होता है वो मैं बता रहा हूँ, ठीक है। फिर यहाँ भरना स्टार्ट करेंगे, पहले इसका मतलब क्या होता है वो मैं बता रहा हूँ। Number of ways टू क्लाइंब, ठीक है, आई स्टेयर्स, ठीक है। अरे आई का मतलब क्या हुआ, number of ways to climb I stairs. तो किसी कोई आपसे पूछता है कि भाई मुझे ना आ, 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 ये चार स्टेयर चढ़ने का तरीका बताओ, ठीक है, या मुझे दो स्टेयर्स चढ़ने का तरीका बताओ, तो आप कुछ मत करना, उसे अरे ऑफ टू भेज देना, है ना। अरे ऑफ टू का मतलब क्या होगा, number of ways to climb two stairs. अब मुझे कोई भी बंदा क्वेश्चन पूछता है मैं डायरेक्ट बता सकता हूँ, क्योंकि मैंने इस अरे में स्टोर कर लिया आंसर्स को, है ना। वन स्टेयर चढ़ने का आंसर, टू स्टेयर चढ़ने का आंसर, थ्री स्टेयर चढ़ने का आंसर, मैंने सब स्टोर कर लिया यहाँ पर, ठीक है। ये तो समझ में आ गया, बट अब इसको फिल करना है, ठीक है। तो फिल करने का भी लॉजिक बहुत सिंपल है, देखो ध्यान दो। अरे ऑफ जीरो मतलब क्या हुआ, नंबर ऑफ वेज, जब कितने स्टेयर है, जीरो स्टेयर है भाई, जब जीरो स्टेयर है तो जीरो ही वेज होंगे, है ना। जीरो स्टेयर है तो जीरो वेज होंगे, चढ़ ही नहीं रहे हो आप, तो जीरो तरीका हुआ। मान लेते वन स्टेयर है, है ना, वन स्टेयर है, तो अब वैसे एक ही तरीका हुआ ना भाई, एक ही बार तो जंप मार सकते हो, तो एक तरीका हो गया, ठीक है। मान लेते हैं टू स्टेयर्स है, ठीक है, मान लेते हैं टू स्टेयर्स है, तो पहले तो आ, क्या बोलते हैं, पहले तो दिमाग से आंसर दे दो कि अगर दो स्टेयर है तो कितने तरीके थे, याद है, एक बार ऐसे चढ़ा, एक बार ऐसे चढ़ा, या फिर एक तरीका तो ये हो गया था, या फिर एक बार में दोनों स्टेयर चढ़ गया ना एक ही बार में, तो दो तरीके थे, आंसर दो था। N is equal to two के लिए आंसर टू था ना, मतलब क्या हुआ कि अरे ऑफ टू का आंसर टू होगा, है ना। अरे ऑफ टू का मतलब क्या हुआ, number of ways to climb two stairs. अभी मैंने निकाल लिया कि टू का आंसर टू होगा, एन इज इक्वल टू का आंसर टू होगा, ठीक है। अब एक चीज़ देखो, अभी यहाँ पर थ्री पर आ गए, ठीक है। तो अब ऐसे भी तो सोच सकते हो ना कि मान लो ये थ्री है, ठीक है, हमारे पास दो पॉसिबिलिटीज़ थे, या तो एक स्टेप चढ़ें या तो दो स्टेप चढ़ें, राइट। अगर एक स्टेप चढ़ेंगे, एक स्टेप चलेंगे, नीचे आएंगे तो, तो यहाँ क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा ना, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, राइट, यहाँ पर वन आ जाएगा। तो याद करो जब टू, फिर हमें टू का निकालना पड़ेगा, फिर वन का निकालना पड़ेगा, टू के बाद भी दो पॉसिबिलिटी, वन के बाद भी दो पॉसिबिलिटी, लेकिन हमने टू के लिए और वन के लिए ऑलरेडी निकाल रखा है। देखो यहाँ पर ये रहा, वन के लिए निकाल रखा है, टू के लिए भी निकाल रखा है। तो मतलब क्या करेंगे, सिंपली टू वाला का आंसर रिटर्न कर देंगे और वन वाला का आंसर रिटर्न कर देंगे, थ्री का आंसर आ जाएगा। तो थ्री का आंसर क्या लिख सकते हो, सॉरी अरे ऑफ वन का निकाल दो, सॉरी अरे ऑफ टू का निकाल, वन टू का निकाल दो प्लस अरे ऑफ वन का निकाल दो। याद करो थ्री में एक स्टेप चढ़ेंगे, अगर एक स्टेप उतरे तो थ्री माइनस वन टू हो गया, उसका आंसर निकाल लिया, और थ्री में दो स्टेप उतरे तो थ्री माइनस टू वन आ गया, तो अरे ऑफ वन का निकाल लिया, दोनों को जोड़ दिया। जैसे ये डायग्राम देखो, इस डायग्राम से ज़्यादा क्लियर हो रहा है, ठीक है। तो दोनों को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, अरे ऑफ टू क्या है, टू है, अरे अरे ऑफ वन क्या है, वन है, आंसर आ गया थ्री, है ना। तो यहाँ पर सिंपली हम थ्री लिख देंगे, यहाँ पर सिंपली हमने थ्री लिख दिया, ओके। और हमारा, हम, ए, लूप हमारा ख़त्म हो गया, हमने सारे एलिमेंट्स को भर दिए हैं, ठीक है। और एक चीज़ ध्यान दो, हमें लास्ट में क्या रिटर्न करना है, क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि आप मुझे अरे ऑफ एन बताओ, मतलब number of ways to climb n stairs पूछा गया क्वेश्चन में। तो हम चुपचाप क्या करेंगे, N is equal to three है ना, तो अरे ऑफ एन रिटर्न कर देंगे। देखो आंसर मेरा थ्री आ गया, है ना। इसीलिए इसको बॉटम अप बोलते हैं। देखो छोटे छोटे स्टेयर्स के लिए हमने निकाल लिया और बड़े स्टेयर्स का हमने आंसर निकाल लिया छोटे वाले को यूज़ करके। थ्री का हमने कैसे निकाला था, टू और वन को यूज़ करके निकाला था। सिमिलरली आगे अगर फोर आता है तो फोर का कैसे निकालेंगे, four minus two two, four minus one three, इन दोनों से आंसर निकल जाएगा, दो प्लस तीन पाँच। देखो अरे ऑफ मतलब N is equal to four का आंसर फाइव था, याद करो, है ना, N is equal to four का आंसर फाइव था। तो कितना सिंपल हो जाता है ना इससे, बहुत जल्दी आप आंसर निकाल सकते हो, ठीक है। तो चलो इसका कोड कर लेते हैं, ओके। तो चलो स्टार्ट कर देते हैं। मैंने क्या बोला था कि मैं एक अरे ले लूँगा, है ना, वेक्टर ऑफ इंट ले लो, अरे नाम दे देते हैं इसका, एन प्लस वन साइज़ का लेंगे, राइट, है ना, एन प्लस वन साइज़ का ले लेंगे, ठीक है। और आपको ये तो पता है कि भाई array of, array of zero तो ज़ीरो होगा, है ना। आपको ये भी पता है कि अरे ऑफ वन जो है वो वन होगा, है ना। और आपको ये भी पता है कि अरे ऑफ टू जो है, अरे ऑफ टू जो है वो मेरा टू होगा, ये तो आपको पता था ऑलरेडी। और यहाँ पर आप ये डाल, या तो आप यहाँ पे ये भी डाल सकते हो, if n is equal to is equal to अगर, अ, वन है या फिर n is equal to is equal to two है तो रिटर्न एन, है ना। एन वन है तो वन आंसर होगा, एन टू है तो टू आंसर होगा, ठीक है। और देखा जाए तो in fact n is equal to equal to three के लिए भी थ्री ही आंसर है, तो ये आप कर सकते हो, है ना। बट हम यहाँ कोड से निकालते हैं for int is equal to, देखो ज़ीरो वन और टू का हमने निकाल लिया, अब हमें थ्री से निकालना होगा, है ना। I sorry int I is equal to three, है ना, I is less than equal to n, I plus plus, हमें एन तक का निकालना है, है ना। और मैंने क्या बोला था, टी ऑफ आई का आंसर कैसे निकलेगा, हम क्या क्या पॉसिबल तरीका, हम एक स्टेप ले सकते हैं, T of I minus one नीचे उतर गए एक स्टेप, या फिर दो स्टेप ले सकते हैं आई माइनस टू, है ना। तो टी ऑफ आई मेरा पॉपुलेट होता रहेगा, लास्ट में मुझे क्या रिटर्न करना है, टी ऑफ एन रिटर्न करना है, है ना, टी ऑफ एन रिटर्न करना है। तो सिंपल है, कितना सिंपल है इसका कोड। तो इसको रन करके देख लेते हैं, क्या गलती कर दी हमने, सॉरी, अरे नहीं, इसका नाम टी ही देते हैं यार, टी ही मेरे ज़ुबान पे बैठा है। चलो let's see, and I think it worked. इसको सबमिट करके देख लेते हैं।
ग्रेट, इससे भी एक्सेप्ट हो गया सोल्यूशन, सारे test cases हमने पास कर लिए हैं, ठीक है। अब एक लास्ट अप्रोच, ठीक है, ये आप ध्यान दो, ये बहुत ही अच्छा है, मतलब ऑप्टिमाइजेशन ऐसे भी किया जा सकता है। आप एक चीज़ ध्यान दो, देख रहे हो आई का जब आपको निकालना चाह, आप जब आप निकालना चाह रहे हो ना, आई का निकालना चाह रहे हो, तो देख रहे हो आपको बस आई माइनस वन और आई माइनस टू चाहिए होता है, मतलब जस्ट एक पहले और जस्ट दो पहले, बस। ना आपको आई माइनस थ्री से मतलब है, ना आपको आई माइनस फोर से मतलब है, नथिंग, ठीक है। मतलब यहाँ मैं लिख रहा हूँ आई का निकालने के लिए you just need एक पहले एंड दो पहले। तो एक पहले मतलब क्या हुआ, आई माइनस वन चाहिए होता है एंड आई माइनस टू चाहिए होता है, यही तो चाहिए होता है, है ना। तो यार सिंपल सा चीज़ है ना, आप एक काम कर सकते हो, आप तीन वेरिएबल ले लो ना, इंट ए, ठीक है, इंट बी, इंट सी, ठीक है। आई माइनस वन को हम, मैं मान के चल रहा हूँ, ये ए जो है वो आई माइनस टू को रिप्रेजेंट करेगा, बी जो है वो आई माइनस वन को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है, और सी जो है मेरा आई को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। तो मैं टी ऑफ आई को सी लिख देता हूँ, ठीक है, टी ऑफ आई को सी लिख देता हूँ और, अ, T of I minus one को बी लिख देता हूँ और T of I minus two को ए लिख देता हूँ। यहाँ तक क्लियर है? और लास्ट में हमारे सी ही में तो आंसर आ रहा था, ये भी क्लियर हो गया होगा, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब देखो, अब इसको तो हटा सकते हैं, ठीक है, ये वेक्टर को भी हटा सकते हैं, हम सिर्फ वेरिएबल से काम चला रहे हैं, ठीक है। अब एक चीज़ ध्यान दो, एक काम करते हैं, n is equal to three के लिए निकाल के देखते हैं आंसर क्या आएगा, ठीक है। देखो a is equal to zero है, ठीक है, b is equal to one है, c is equal to two है, राइट। अब एक चीज़ ध्यान दो, i is equal to three से स्टार्ट होगा, three less than equal to three, c मेरा क्या हो जाएगा देखो तो, c मेरा हो जाएगा b प्लस ए, यानी कि ज़ीरो प्लस वन, c मेरा वन हो जाएगा और हम इस लूप से बाहर निकल जाएंगे और हम आंसर c भेज देंगे, c की वैल्यू वन है जो कि गलत है। तो गलती क्या हुई हमसे, b, अ, b प्लस ए कर रहे हैं ना, तो b तो वन है और a ज़ीरो है, यहाँ पर गलती कर गए हम, तो a को वन कर दो, b को टू कर दो, c को थ्री कर दो, ठीक है। तो अब c की वैल्यू क्या हो जाएगी, b प्लस ए, तो b मेरा टू है और a मेरा वन है, तो ये हो गया थ्री, ठीक है। उसके बाद आंसर थ्री रिटर्न हो जाएगा और ये किसी के लिए भी अब पास हो जाएगा, राइट। ये कुछ नहीं है, अगर आप ध्यान दो तो एक तरह का फिबोनाची सीक्वेंस है, है ना, फिबोनाची सीक्वेंस है, नथिंग एल्स। तो ए को वन कर दिया, बी को टू कर दिया, सी को थ्री कर दिया। फिबोनाची सीक्वेंस में क्या होता है, C is equal to B plus A, just अपने प्रीवियस दो का सम होता है, है ना। तो one plus two is equal to three हो गया, ठीक है, C is equal to B plus A हो गया। फिर याद करो उसके बाद क्या होगा, जो बी है वो सी के बराबर हो जाएगा, और जो ए है वो बी के बराबर हो जाएगा, है ना। तो बी को स्टोर कर लेते हैं, टेम्प बी को बी में स्टोर कर लिया। फिर मैंने क्या बोला, बी जो है वो सी के बराबर हो जाएगा और ए जो है वो बी के बराबर हो जाएगा। तो बी, बी क्या था, टेम्प ऑफ बी के बराबर था ना। यहाँ तक क्लियर है, सिंपल हो गया ये तो काफ़ी। इसको रन करके देखते हैं। Great, let's try to submit this. Great, we have solve through this way also. तो हमने काफ़ी अप्रोचेस देख लिए हैं। देखो it's all about how much you explore, जितना एक्सप्लोर करोगे उतना सीखोगे, ठीक है। कोई भी डाउट होता है please raise in the comment section, I will try to help you out. See you guys in the next video, thank you.